अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर के अंदर हम reproduction in fungi के टॉपिक को डिस्कस करेंगे, यानी fungi की नंबरिंग कैसे इंक्रीज़ होती है, लाइफ साइकिल कैसे मेंटेन होता है। सो, तीन कैटेगरीज में fungi की reproduction को डिवाइड किया गया है। पहली आ जाती है vegetative reproduction, second asexual reproduction, third sexual reproduction. Vegetative reproduction की फिर फर्दर आगे कुछ टाइप्स हैं जिनको अभी हम बारी बारी देखते हैं पहले। सो Vegetative reproduction में पहली reproduction की जो टाइप है वो है फिशन। जिस तरीके से बैक्टीरिया बाइनरी फिशन के ज़रिए डिवाइड होता है, इसी तरीके से कुछ fungi ऐसे हैं जो कि फिशन के ज़रिए अपनी नंबरिंग इंक्रीज़ करते हैं, मल्टीप्लाई होते हैं। सो फिशन कौन से fungi में हो रही होती है? जो यूनिसेलुलर fungi होते हैं, यानी कि यीस्ट के अंदर। यीस्ट की बहुत सारी स्पीशीज़ हैं। सो यीस्ट के अंदर आपको फिशन के ज़रिए नंबरिंग इंक्रीज़ होती हुई नज़र आएगी। सो फिशन में होता क्या है ये देखते हैं। फिशन में ये यूनिसेलुलर एक fungi है, उसका सेल बड़ा होता जाता है, ठीक है। ये सेल इस तरीके से बड़ा होता है और दरमियान में एक क्लीवेज लगता है और वो सेल दो में डिवाइड हो जाता है, यानी फिशन होती है, सेपरेट हो जाता है क्लीवेज लगने के बाद, ठीक है। So this is fission. इसी तरीके से जो सेकंड टाइप है Vegetative reproduction की, वो आ जाती है बडिंग। बडिंग भी आपको यीस्ट के अंदर ही देखने को मिलेगी मोस्ट ऑफ the time, यानी यूनिसेलुलर fungi के अंदर ही देखने को मिलेगी। बडिंग में क्या होता है, एक सेल है उसमें एक छोटी सी आउटग्रोथ निकलती है और वो आउटग्रोथ बड़े होते होते सेपरेट हो जाती है और एक सेल से दो सेल बन जाते हैं। सो बडिंग और फिशन में फ़र्क क्या आ गया? बडिंग में एक सेल से एक आउटग्रोथ निकल रही है, जबकि फिशन में एक सेल बड़ा हो रहा है, दरमियान में क्लीवेज लग रहा है, सेल दो में डिवाइड हो रहा है। बडिंग में एक सेल से आउटग्रोथ निकल रही है, वो बड़ी होकर सेपरेट हो रही है। सो ये डिफरेंस है, आपको समझ आ गया होगा। थर्ड टाइप आ जाती है Vegetative reproduction की, फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन नाम से ज़ाहिर है, यानी कि fungi के फ्रेगमेंट्स बन रहे हैं और वो फ्रेगमेंट्स क्या होते हैं, फिर दोबारा से एक न्यू fungi बना देते हैं। हर फ्रेगमेंट न्यू fungi बनाने की सलाहियत रखता है। सो फ्रेगमेंटेशन मोस्टली बल्कि यीस्ट के अंदर आपको देखने को नहीं मिलेगी, बाकी जितने भी मल्टी सेलुलर fungi हैं उनके अंदर फ्रेगमेंटेशन देखने को मिलेगी। यानी ये एग्जांपल ले लेते हैं, एक माइसीलियम है या हाइफियम इसे कह सकते हैं। सो इसके अंदर सेप्टा मौजूद हैं, यानी डिफरेंट सेल्स हैं, ठीक है। सो सेप्टा से ये फ्रेगमेंट्स बनते गए, यानी सेल्स में कन्वर्ट हो गया ये fungi. तो हर सेप्टा जो है वो एक न्यू माइसीलियम बनाने की काबिलियत रखता है। सो इस तरीके से भी fungi अपनी नंबरिंग इंक्रीज़ करते हैं, ठीक है। Vegetative reproduction में ये तीन टाइप्स आ जाती हैं। फिर उसके बाद asexual और sexual reproduction को देख लेते हैं। पहले asexual reproduction को देखते हैं कि fungi के अंदर asexual reproduction कैसे होती है। सो asexual reproduction की तरफ आते हैं। सपोज ये एक माइसीलियम है, यानी एक fungi है। Fungi आप जानते हैं माइसीलियम का कम्बिनेशन होता है या हाइफी का कम्बिनेशन होता है, जिसे माइसीलियम बोलते हैं, और माइसीलियम को हम जनरली fungi के लिए भी यूज़ करते हैं। So this is a fungi actually, और इसका जो माइसीलियम जो स्ट्रक्चर है वो हैप्लॉइड है, ठीक है। मोस्टली आपको fungi की जो स्ट्रक्चर है वो हैप्लॉइड ही नज़र आएगी, यानी उसमें क्रोमोसोम नंबर एन ही होगा, ठीक है। सो ये माइसीलियम आ गया। अब ये माइसीलियम बड़ा होता जाएगा, ठीक है। बड़ा होते होते ये माइसीलियम है, ठीक है, ये ग्रो हो रही है और ये इस तरीके से माइसीलियम में बहुत सारे हाइफीज़ होते हैं, इस तरीके से ग्रो कर रहे होते हैं। सो इनके अराउंड स्ट्रक्चर्स बनती जाती है। सो ये माइसीलियम के ऊपर क्या हुआ, एक फ्रूटिंग बॉडी बनी, और ये फ्रूटिंग बॉडी फॉर एग्जांपल एक मशरूम जो बन रहा है ऊपर, वो एक किस्म की फ्रूटिंग बॉडी है। फ्रूटिंग बॉडी के अंदर नीचे वाली साइड पर यहाँ पर कुछ स्ट्रक्चर्स होती हैं जहाँ पर स्पोर्स बनते हैं, ठीक है। सो दिस इज़ माइसीलियम। इस माइसीलियम को यहाँ पर मैं ले आता हूँ, इसके ऊपर फ्रूटिंग बॉडी बनी, ठीक है। फ्रूटिंग बॉडी के अंदर स्पेशल स्ट्रक्चर्स के अंदर स्पोर्स की प्रोडक्शन होती है, और स्पोर आप जानते हैं हैप्लॉइड ही होता है। सो ये अगर बॉडी हैप्लॉइड होगी तो इसके स्पोर्स भी हैप्लॉइड होंगे, बल्कि स्पोर्स हमेशा हैप्लॉइड ही होते हैं। सो स्पोर्स किस तरीके से बनेंगे, mitosis से, ठीक है। एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम है तो उनको मेंटेन रखने के लिए mitosis के प्रोसेस से स्पोर्स बनेंगे। अब ये स्पोर्स रिलीज़ होंगे और हर स्पोर दोबारा से न्यू Fungi बनाने की सलाहियत रखते हैं। सो ये स्पोर्स आगे ये डिस्पर्स हो जाते हैं, जहाँ पर सूटेबल एनवायरनमेंट मिलेगी तो ये स्पोर क्या करेगा, डेवलप कर देगा न्यू माइसीलियम से, और माइसीलियम को जब फूड मिलेगा और कंडीशन जैसे ही हार्श होने लगेंगी उसके ऊपर फ्रूटिंग बॉडी बनेगी, दोबारा से स्पोर्स प्रोड्यूस होंगे। सो इस तरीके से Fungi asexually अपना नंबरिंग इंक्रीज़ करते रहते हैं। तीसरी टाइप आ जाती है sexual reproduction. Sexual reproduction तकरीबन सेम ही है, थोड़ा सा डिफरेंस है। और sexual reproduction में हो क्या रहा है, बेसिकली दो सेल्स आपस में फ्यूज़ कर रहे हैं, जो सेक्सुअल या रिप्रोडक्शन का हम सिंपल जो मीनिंग लेते हैं। सो, इसी तरीके से sexual reproduction हो रही होती है और most of the time sexual reproduction जब कंडीशन कुछ हार्श हो जाए तब हो रही होती है। सो sexual reproduction को स्टार्ट करते हैं। sexual reproduction के लिए डेफिनेटली हमें दो Fungi चाहिए। सो ये एक Fungi का हाइफी है, ये दूसरे Fungi का हाइफी है, और ये कुछ केमिकल सिक्रीट करते हैं जब कंडीशन हार्श होती है। उन केमिकल्स को फेरामोन्स कहा जाता है, और ये केमिकल दूसरे अपने जो पार्टनर है ना उसे अट्रैक्ट करता है, ठीक है। सो यहाँ से इन सेल्स ने ये केमिकल सिक्रीट किया, इन इन सेल्स ने भी किया, या एक साइड से सिक्रीट हुआ, दूसरों ने रिसीव किया, और इस तरीके से हाइफी जो है वो, वो दूसरे Fungi की तरफ ग्रो करना शुरू कर दिया। सो ये वाला जो Fungi है इसने अपना हाइफी इस तरीके से इस Fungi की तरफ ग्रोथ करवाई उस हाइफी की, और ये इस तरीके से सेल्स जो हैं आपस में मिलने के करीब हो चुके हैं। सो नेक्स्ट स्टेज में क्या होगा, सपोज ये वाला सेल और ये वाला सेल आपस में फ्यूज़ कर जाएंगे, ठीक है, जो कि reproduction sexual reproduction में होता है। सो यहाँ पर सेल फ्यूज़ कर गए और सेल का जो साइटोप्लाज्म है वो फ्यूज़ हुआ है, न्यूक्लियस फ्यूज़ नहीं हुआ, इसलिए स्टेज को प्लाज्मोगेमी बोलते हैं, यानी फ्यूजन ऑफ प्लाज्म साइटोप्लाज्म हुई है, न्यूक्लियस नहीं हुई, इसलिए इसे हेट्रोकैरियोटिक स्टेज भी कहा जाता है, यानी कैरियोट न्यूक्लियस, यानी इसमें दो डिफरेंट न्यूक्लियस इस स्टेज के अंदर सेपरेट पड़े हुए हैं एक सेल के अंदर, ठीक है। अब क्या होगा, कंडीशन ये काफ़ी लंबा अरसा भी चल सकता है और डिपेंड करता है कि क्या सिचुएशन है, और ये न्यूक्लियसेस क्या कर जाते हैं, फिर फ्यूज़ कर जाते हैं, और जब न्यूक्लियस फ्यूज़ कर जाएंगे तो जो सेल बनेगा वो क्या होगा, जाइगोट होगा। और इसमें हो क्या रहा है, न्यूक्लियस फ्यूज़ हो रहा है, इसलिए हम इसे कैरियोगेमी बोलेंगे, यानी कि न्यूक्लियस की फ्यूजन हो रही है। सो ये जो जाइगोट बन गया, अब इस जाइगोट से जो आगे सेल्स बनेंगे वो क्या होंगे, डिप्लॉयड होंगे।
Two N. So let me mention here, यहाँ पर ये सेल क्या है, टू एन है, और यहाँ पर आगे जो इससे सेल्स बनते जाएंगे, न्यू हाइफी जो बनते जाएंगे वो क्या होंगे, टू एन होंगे। सो यहाँ से जाइगोट से आगे जो बनने वाली फ्रूटिंग बॉडी है वो क्या होगी, टू एन होगी। ठीक है, अब इस फ्रूटिंग बॉडी ये क्या है, टू एन है। सेम इसी तरीके से ये फ्रूटिंग बॉडी भी स्पोर्स प्रोड्यूस करेगी अपनी नंबरिंग इंक्रीज करने के लिए, बट ये स्पोर्स कैसे प्रोड्यूस होंगे, by the process of meiosis. Meiosis के प्रोसेस से ये स्पोर्स प्रोड्यूस होंगे। क्यों? क्योंकि टू एन को हमने दोबारा से स्पोर्स तो एन होते हैं, सो, uh, डिप्लॉयड क्रोमोसोम नंबरिंग को हाफ करने के लिए जो प्रोसेस होता है वो क्या होता है, मियोसिस होता है। सो यहाँ पर न्यू स्पोर्स बनेंगे, न्यू स्पोर्स दोबारा से न्यू माइसीलियम की ग्रोथ करवाएंगे। अब कंडीशन पर डिपेंड करेगा कि वो asexual reproduction के जरिए आगे डिवाइड होंगे या दोबारा से sexual reproduction करेंगे। सो ये तीन मेथड्स हैं जिनके ज़रिए Fungi अपने अपना लाइफ साइकिल मेंटेन करते हैं। Number one vegetative, asexual and sexual, ये तीन टाइप्स आ गए। सो होपफुली आपको लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।